Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे बच्चों की मसाज के बारे में, कौन सा तेल बच्चों के लिए ठीक रहता है, कौन सा तेल किस मौसम में ठीक रहता है, किस एज से बच्चों की मसाज शुरू करनी चाहिए और मसाज के क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं और सामने जो आप तेल देख रहे हैं उनके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, यानी कि किस मौसम में कौन सा तेल ठीक रहता है, कौन सा तेल ठीक नहीं रहता है और कैसे बच्चे की मसाज की जाए, और सारा सब कुछ आज हम इस वीडियो में जान लेंगे। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना और हाँ, लाइक जरूर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना बेल आइकन के साथ, जिससे कि जो भी मैं नई वीडियोस अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। बच्चों से रिलेटेड बहुत सारी यूज़फुल वीडियोस आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी जो आपके बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाली हैं। ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। एक अच्छी मालिश से बच्चे की हड्डियों को मजबूत किया जा सकता है, स्किन को हेल्दी रखा जा सकता है और कई बच्चों में नींद ना आने की जो दिक्कत होती है उससे राहत मिल सकती है। यानी कि मालिश एक ऐसी चीज़ है जिससे बच्चे को अच्छी नींद में जो है बढ़ावा मिल सकता है। मालिश से बच्चे का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और जो स्किन के जो रोग होते हैं उससे बचाव किया जा सकता है और सूखा रोग जो होता है उससे भी बच्चों को छुटकारा दिलाया जा सकता है एक अच्छी मालिश से, लेकिन उसके लिए एक अच्छे तेल का होना बहुत ही ज़रूरी है। ढाई महीने की एज के बाद हमने बच्चों की यानी कि न्यू बॉर्न बेबी की मसाज शुरू कर देनी चाहिए। और मसाज के टाइम पर सबसे ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमने बच्चे की मालिश बहुत ही हल्के हाथों से करनी है। अगर सर्दियों का टाइम चल रहा है तो आप धूप में लिटा करके बच्चे के एक एक पार्ट पर मालिश करना शुरू कर सकते हैं। तो अगर बात आती है सर्दी के टाइम में मालिश करने की, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैंने अपने बेबी की मालिश डाबर लाल तेल से की है और दादी नानी के ज़माने से चलता आ रहा है ये तेल, आयुर्वेदिक तेल है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है ये ऑयल और पैराफिन नहीं है इसके अंदर। हर एज के बच्चों के लिए ये तेल यूज़ किया जा सकता है। तो अगर बात आती है सर्दी के टाइम में मालिश करने की, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैंने अपने बेबी की मालिश डाबर लाल तेल से की है और दादी नानी के ज़माने से चलता आ रहा है ये तेल, आयुर्वेदिक तेल है। सो गाइस, 500 ml की ये बोतल है और जिसका प्राइस है 375, लेकिन मैंने इसे अमेज़ोन से ख़रीदा था। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक डाल दिया है, आप चाहें तो इसको अमेज़ोन से ख़रीद सकते हैं क्योंकि काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पर आपको ये अमेज़ोन पर मिल जाएगा।
अगर हम इसकी क्वांटिटी की बात करें तो अलग अलग पैकिंग में आपको ये मिल जाएगा और डाबर इंडिया लिमिटेड में बना हुआ प्रोडक्ट है ये। बच्चों की बोन्स और मसल्स के लिए ये काफ़ी अच्छा माना जाता है क्योंकि एक अच्छी मजबूती देता है बच्चों की हड्डियों और मसल्स को। अगर हम बात करें इस तेल को यूज़ करने के मौसम के बारे में तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये तेल जो है, अगर आप नारियल तेल से या किसी और तेल से आप मालिश करते हैं बेबी की, तो मैं आपको बताना चाहूँगी वो तेल ठंडे होते हैं। नारियल जैसे तेल की अगर आप मालिश करते हैं तो उसको आप गर्मी में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ठंड के मौसम में बच्चों के लिए जो है डाबर लाल तेल बेस्ट रहता है और सदियों से चलता आ रहा है ये तेल और आयुर्वेदिक है ये तेल। मैं इसको खोल कर दिखा देती हूँ। बिल्कुल लाइट ऑयल है ये, इसमें किसी भी तरह का चिपचिपापन मुझे नहीं लगता है कि है। और अगर हम बात करें इस तेल को कि किस टाइम पर यूज़ करना ठीक रहता है, तो सर्दी के मौसम में ये तेल ठीक रहता है बच्चों पर। इसको आप हल्के हल्के हाथों से मालिश कर सकते हैं इस तेल की। बच्चों को धूप में लिटा करके और बच्चे के जो है एकदम से कपड़े मत उतारिएगा पूरे, यानी कि पहले आप सिर्फ पैरों पर मालिश कर सकते हैं, अपने हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा करके और हल्के हल्के हाथों से बेबी की आप मसाज कर सकते हैं। उसके अलावा बच्चे को पीठ के बल लेटा करके, यानी कि बच्चे की पीठ के बल और छाती के बल लेटा करके आप बच्चे की मालिश कीजिए और हाथों की भी आप मालिश कर सकते हैं, वो भी बच्चे के लिए ज़रूरी होती है। रतनजोत है इसके अंदर जो स्किन के लिए अच्छा होता है, स्किन की रोगों से बचाव करता है। शंख पुष्प भी इसके अंदर ऐड किया गया है। स्किन के रोग और जो वीकनेस होती है उससे बचाव करता है। कर्पूर है इसके अंदर जो ब्लड सर्कुलेशन में बेनिफिट पहुंचाता है। और उड़द होती है जो मांसपेशियों के पोषण व सूखा रोग से बचाव में हेल्प करती है। जब बच्चा ढाई महीने का हो जाता है तो उसके बाद आप इस तेल से मालिश करना स्टार्ट कर सकते हैं बच्चे की। इसके अलावा अगर बात आती है गर्मी के टाइम की, तो आप चाहें तो नारियल तेल से बच्चे की मालिश कर सकते हैं। नारियल तेल, कोई भी अच्छी क्वालिटी का नारियल तेल आप ला करके और उसको ल्यूक वार्म करके और बच्चे को धूप में लिटा करके, यानी कि सुबह सुबह जो धूप निकलती है, अगर उस टाइम पर बच्चे की मालिश करते हैं हल्के हाथों से, तो ये बच्चे के लिए फ़ायदेमंद रहती है। अगर बात आती है बच्चे के मालिश के टाइम को लेकर के, तो अगर आप बच्चे को सुलाने से पहले मालिश करते हैं तो इससे क्या होगा कि बच्चे को अच्छी नींद आएगी।
बच्चे की हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। इसके अलावा जो बच्चों के जो शरीर पर बारीक बारीक बाल होते हैं, मालिश करने से अगर लगातार आप मालिश करते हैं तो धीरे धीरे उनसे भी छुटकारा पा, पाया जा सकता है। इसके अलावा इंडियन स्टाइल में भी आप बच्चे की मालिश कर सकते हैं, यानी कि अपने पैरों को सीधा करके आप बैठ जाइए और उसके बाद बच्चे को लेटा करके आप बच्चे को मालिश कर सकते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है, जब भी बच्चे की मालिश करें हल्के हाथों से करें और मालिश करने के बाद आप कम से कम आधा या पौना घंटे के बाद आप बच्चे को पानी से, गर्म पानी से नहला सकते हैं। गर्मी का टाइम है तो थोड़ा ल्यूक वार्म वाटर आप यूज़ कर सकते हैं, ठंड का टाइम है तो गर्म पानी आप यूज़ कीजिए।
अगर धूप नहीं है तो बंद कमरे में मालिश करें।
तो मालिश करने के बाद तुरंत कपड़े पहना दें और उसके बाद आधा या पौना घंटे के बाद आप बच्चे को नहला दीजिए और बच्चे को सुलाने की कोशिश कीजिए, ये ज़्यादा बेटर रहता है। सर्दी के टाइम में अगर अच्छी धूप नहीं है तो रूम हीटर का आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि रूम हीटर के सामने बच्चे को लिटा करके आप बच्चे की मालिश कीजिए, वरना बच्चे को ठंड लग सकती है। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो के बारे में अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching my video.